हेलो दोस्तों नमस्कार मैं हवाशिंग चैल संपादकाप का संदेश दोस्तों जैसे की उमीद जताई जा रही थी के लाकडाउन को बढ़ा जा सकता है तो आज अभी अभी अपने संबोधन में फर्दान मंत्री श्री नरेंदर मौदी जी ने लोकडाउन को पूरे देश में तीन मई तक बढ़ा दिया गया है आला कि इसमें कुछ अक्षेतरों में थोड़ी छूट दी गई है जिसमें खास करें मजदूरों के लिए सर्मिक कल्यान के लिए उनने बता है कि उनकी रोजी रोटी के इसाब से बीश मई बीश अपरेल तक की छूट दी गई है बीश पर बीश के बाद भी उनमें डिल चालू रहेगी नई तो पर और ज्यादा सकताई से वह चालू किया जाएगा और बीश अपरेल के बाद अगर परिणाम सही नहीं आए तो वह भी उनकी और ज्यादा सकताई करीज आ सकती है और जो ठोड़ी पूर डील दी गई है वह डील भी समाप्त कर दी जाएगी तो इस में परदान मंतरी ने खास कर यही कहा है कि दूसरे देशों की तुलना में हमारे देश के अंदर कोविड नाइनटीन के बहुत कम केसिज हैं क्योंकि यहां लोगडालन का पालन ठीक डंग से हुआ है और सरकार ने भी और दूसरी पासकर जो क्रोन योदा आज के दिन डॉक्टर हैं नर्सिज हैं और पर्रमेडिकल स्टाफ है पुलिस है और एंजियो वगरा हैं और इसमेडिया के भी कम भुमिका नहीं है जिन्होंने काफी लोगों को जाग रुख किया है तो इन सभी का उन्होंने दनेवाद भी किया है और आगे भी यही कोशिस की है कि वह यह अपने इसी तरह अपनी भूमी का निवाएं और देश को करोना से बचाने की पूरी पर पूर सहयो करें सरकार का भी और आपस में अपनी जानमाल की सुरक्षा के लिए भी और जो गरीब ऐसा आए हैं उनका भी एक बात विशेश तोर पर परधानमंत्री ना आज कही के बुज़रक अद्मियों की और खासकर उन बुज़रकों की जो पहले से इकिशन की सिरोग से गरस्त हैं उनका विशेश ध्यान रख्या जाए क्योंक experiences के इस महामारी में जो बुज़रक अद्मी है और पहले से किशे व पिशेश करहें जो कि आपने अभी टीवी पर भी सुनी हैं और सारे उनका परचार हो चुक्या है तो उनको ज्यादा डिटेल में बताने जुरूरत नहीं आप सब समझधार हो तो उन्होंने जो कुछ कहा है उसका पालन होना चाहिए और खास बात यह है कि तीन मई तक पूरी हैं इसका क्या परिणाम होता है और इस में खास बात यह है कि हम एक दूसरे का सब्सक्राइब करें और जो भी स्टाफ है ऑस्पिटल का है साय और सुरक्षा से संब्दित है साय वह मेडिया है साय और परचार करने साथ नहें तो उनकी अपनी डूटी नवाएं और उनकी के साथ हमें कुछ नहीं ज्यादा बताते हुए यह करता हूं कि लोग टाउन का तीन मई तक और भुगतें क्योंकि यह हमारे हित्म है और इसको अगर हम ठीक तरह से लागू रख पाएंगे तो दुनिया को देखते हुए हम सुरक्षित रहेंगे और भारते कैसा देश है ज दूसको और आगे बढ़ाना मैं समझता हूं बहुत सोच समझ कर लिया गया एक फैसला है और इसको पूर्ज और इसके समर्थन माएं और पूरी तरह लोगडाउन का पालन करें और पूरी तरह सुरक्षा रखें और इन में जो करिये रहते हैं लोग उनके साथ सहयों करें धन्यवाब नमस्कार